श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरीत हैं हमारे मन और मश्तिश्क पर चंदरमा का गहरा प्रभा होता है हमारे रोज की जीवन में चंदरमा की वज़े से हम काफी बदलाव महसूस करते हैं और आज आपकी कुणली में चंदरमा की पोजिशन काफी अच्छी है जी हाँ चंदरमा इस दिन आपकी कुणली में दूसरे भाव में रहेंगे ये दिन आपके लिए सफलता लाएगा आपके अटके हुए काम पूरे हो जाएगे मन पसंद रहेगा, खुशनुमा माहोल रहेगा नोकरी में और बिजनेस में दोनों जगए आपको लाभी लाभ मिलने वाला है जी हाँ धन्भाव में चंदरमा होने से आपको धन की प्रापती हो सकती है आपके बिजनेस में मुनाफ़ा होगा आपको हर तरह से लाब होने की संभावना है इस दिन पैसों का लेंदेन करना आपके लिए फायदे मन रहेगा ये दिन आपके परिवार वालों के साथ मजे में बितेगा जी हाँ दूसरा घर कुटुम्ब का स्थान भी माना जाता है पारिवारिक सुक के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा है आप अपने परिवार को वक्त दे पाएंगे स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है स्टूडन्स इस दिन अच्छी एकागरता से पढ़ाई कर पाएंगे पढ़ाई करने में मन भी लगेगा विध्यार्थियों को आज अपने future के लिए planning करना अच्छा रहेगा अगर personal life की बात करते है, love life की बात करते है तो love life के लिए ये दिन बहुत अच्छा रहेगा अपना प्यार व्यक्त करने के लिए ये समय अच्छा है मैरिड लाइप में मदूरता रहेगी पार्टनर एक दुसरे को अच्छे तरीके से समझ सकेंगे अड़्चने या तकरार दूर होती रिखेगी अगर स्वास्त की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो इस दिन स्वास्त से जुड़ी कोई भी परिशानी नहीं होगी दिन आनन से भरपूर होगा जो पहले से बीमार है उन्हें भी आराम मिल सकता है अपने खान पान पर ध्यान दे योगा करे प्रानायाम करे और सुबह का टहलना शुरू रखे दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशीपर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा